Good afternoon everyone and welcome to Unacademy Shiksha YouTube channel. सभी का बहुत बहुत स्वागत है unacademy स्पेशल लाइव क्लास पर। और अभी सभी लोग आ जाएं, then start करेंगे भाई आज का ही हमारा सेशन और मुझे कंफर्मेशन देंगे आप लोग की आईडी और वीडियो दोनों बेहतर हैं, then हम स्टार्ट करेंगे आज का ही हमारा सेशन। चलिए, काफ़ी लोग आए हैं यहाँ पे, जुड़ रहे हैं। देखिए यहाँ पे आप लोगों को एक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दो लिंक आपको देखने को मिलेगी। एक तो होगा कौन बनेगा टेट चैंपियनशिप और दूसरा एक लिंक आपको मिलेगा जो होगा K V S P R T examination का। आज है ट्वेंटी एट ऑफ जुलाई है, अट्ठाईस जुलाई का दिन है और अट्ठाईस जुलाई के दिन यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो आपको यहाँ पे दो बड़े बड़े कोर्सेज यहाँ पर पब्लिश होते हुए दिखाई देंगे, M K V S P R T twenty twenty one. यहाँ पर जो है एक के वी एस के लिए केंद्रीय विद्यालय जो संगठन होता है उसके पी आर टी यानी प्राइमरी लेवल के लिए प्रिपरेशन करने के लिए दो हज़ार इक्कीस का एक कंप्लीट बैच कोर्स आने जा रहा है दोस्तों। यहाँ पर ये अट्ठाईस जुलाई से स्टार्ट होगा, मतलब आज है, आज का दिन यहाँ पर है इस बैच का। जो ये बैच आज लाइव हो जाएगा, तो आप लोग लाइव बैच में अगर एनरोल नहीं किया है तो अभी तक कर लीजिएगा। अधिक जानकारी के या तो unacademy का लर्निंग ऐप आपको विजिट करना होगा या आपको इसी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में भी आप देखेंगे तो लिंक आपको पिन करा हुआ दिखाई देगा। आ, दूसरी बात मैं यहाँ कर दूँ दोस्तों, यहाँ पर एक अगस्त, एक अगस्त के दिन यहाँ पर कौन बनेगा टेट चैंपियनशिप ये होने जा रही, जहाँ पे आपको ten thousand M N vouchers win करने का मौका मिल रहा है। हालांकि इसके लिए twenty five of July and thirty one July तक आपको सारी क्लासेस देखना है unacademy शिक्षा यूट्यूब चैनल पर। एंड then आप यहाँ पर एट अ सिक्स पी एम एक क्विज स्टार्ट होगी वन अगस्त के दिन, फर्स्ट अगस्त के दिन यहाँ पर एक क्विज स्टार्ट हो जाती है। और ये फर्स्ट अगस्त के दिन जो क्विज़ यहाँ पे स्टार्ट होगी दोस्तों, इसी क्विज़ से आपको यहाँ पे टेन थाउजेंड अमेजन वाउचर्स आपको जीतने को मौका मिलेगा। तो आपको एक अगस्त का वेट नहीं करना है, आपको अभी इस क्विज़ में एनरोल कर लेना है ताकि आप बेहतर तरीके से यहाँ पर पार्टिसिपेशन कर पाएँ और बेहतर तरीके से ये टेन थाउजेंड अमेजन वाउचर्स आपके हों। गुड आफ्टरनून एक्सपेक्टेड सर भी और दोस्तों भी। चलिए चंदन कुमार शर्मा जी भी यहाँ पर हैं। चलिए भाई बहुत स्वागत है चंदन कुमार शर्मा जी, अभी जी यहाँ पर हैं, नेहा कुशवाहा जी यहाँ पर हैं। चलिए बिल्कुल, चलिए भाई यहाँ पे सभी लोग आ चुके हैं। एक बार वीडियो को दोस्तों दबाकर शेयर कर दीजिए, फटाफट शेयर कर दीजिए, आप लोग ज़बरदस्त तरीके से शेयर कर दीजिए, मैं कहता हूँ। एंड then हम स्टार्ट करते हैं आज का ये हमारा सेशन दोस्तों।
चलिए यहाँ पे अगर आप लोग देख पा रहे हैं तो आज जो आपको पीडीएफ से मुझे इंट्रोड्यूस करानी है वो पीडीएफ आपके पास है। आज इन्वायरमेंटल स्टडी का हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल होने वाला है, तो बहुत मज़ा आने वाला है यहाँ पर अगर आप देखें तो। तो चलिए सभी लोग आ जाइए और यहाँ पर, और फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं एक धमाकेदार सेशन का। चलिए आपकी कमेंट देखने की भी एक प्रॉपर व्यवस्था मैं कर लेता हूँ। एक सेकंड का टाइम देंगे दोस्तों आप मुझे। हम्म देखिए यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो भारत का सबसे विशाल राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? देखिए आपने बहुत सारे राष्ट्रीय उद्यानों के बारे में प्रश्न पढ़े होंगे, पर ये कह रहा है which is the largest national park in India. भाई सबसे बड़ा पार्क यहाँ पे पूछ रहा है, सबसे बड़ा पार्क यहाँ पर पूछ रहा है, कौन सा पार्क पूछ रहा है? सबसे बड़ा यहाँ पे पार्क पूछ रहा है दोस्तों, यहाँ पे सबसे लार्जेस्ट पार्क पूछ रहा है। तो आपको ये बताना है, ये क्वेश्चन आप लोगों से बहुत कम पूछे जाने वाला प्रश्न के अंतर्गत आता है, मैं आपको ये बता दूं। तो यहाँ नामदफा राष्ट्रीय उद्यान है, हेमिस नेशनल राष्ट्रीय उद्यान है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है और यहाँ पर है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान। चलिए आप लोगों के आंसर्स मुझे देखता हूँ यहाँ पर क्या है। यहाँ पर अगर हम देख रहे हैं I am good. चलिए भाई अमान मलिक जी आंसर्स दीजिए। जिम कार्बेट नेशनल पार्क यहाँ पे बताया जा रहा है कुछ लोगों के माध्यम से। मंजू एरवा जी गुड आफ्टरनून। यहाँ पे सुशील सुशील यादव जी भी यहाँ कुछ बताना चाह रहे हैं, मेरे को लगता है बी कह रहे हैं ये। चलिए देखिए आपने ना एकदम बौछारें कर दी, ए बी सी सब लॉक कर दिया आपने। आपने क्या किया है यहाँ पर ना, आपने ए बी लगा दिया है कुछ बच्चों ने, कुछ बच्चों ने यहाँ बी भी लगा दिया है, कुछ बच्चों ने यहाँ सी भी लगा दिया है। तो मतलब यहाँ सारे ऑप्शंस जो आपके हो चुके हैं लॉक हो चुके हैं। तो चलिए इसे अनलॉक करना होगा आप यहाँ पे। देखिए एक्चुअली क्या होता है, हाँ यहाँ पे देखिए क्या होता है आपका, जबकि सही जवाब यहाँ पर होना था ऑप्शन नंबर बी का, it's not anything else. Option number B इसका सही जवाब था, हेमिस नेशनल राष्ट्रीय उद्यान। हालांकि ये सवाल ये उठता है, ये भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है, कैसा है भाई? हेमिस नेशनल राष्ट्रीय उद्यान जो है ये भारत की अगर हम लोग बात कर रहे हैं, इंडिया की हम बात कर रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। कुछ लोगों को जानकर थोड़ा आश्चर्य होगा क्योंकि उन लोगों ने इस, इसके बारे में शायद अध्ययन नहीं किया है। और एक्चुअली ये कहाँ पर है आप बताएं, ये कहाँ पर है आपको ये बताना है। चलिए देखते हैं कौन कौन इसका सही जवाब देता है और इसके बारे में बहुत सारे प्रश्न पूछूंगा। अमान मलिक जी आज आपका भी यहाँ पे टेस्ट हो जाएगा समझिए, जब इसके सवाल में जवाब मैं करूँगा यहाँ पर। चलिए सबसे पुराना होगा। आ, हाँ देखिए एक्चुअली देखिए क्या होता है यहाँ पर जो सबसे बड़ा पूछा गया है यहाँ पे, जिसका अगर क्षेत्रफल की हम लोग बात कर रहे हैं ना, इसका क्षेत्रफल जब पूछा जाएगा 4400 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। कितने में फैला हुआ है? 4400 वर्ग किलोमीटर में ये दोस्तों फैला हुआ है। आपको बता दूं 4400 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। आपको ये चीज़ें याद रखना है, 4400 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, ये चीज़ें आपको याद रखनी है इसमें। और ये कहाँ पर है, चलो ये भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ ये कहाँ पर है। तो भैया ये आपको देखने को मिलता है जम्मू कश्मीर। कहाँ मिलता है? जम्मू कश्मीर से लेकर इसकी सीमाएं जो छूती है वो लेह लद्दाख तक छूती है। कहाँ छूती है? लद्दाख, है ना। तो ये एक्चुअली जम्मू कश्मीर और लद्दाख का एक नेशनल पार्क है जिसे जाना जाता है हेमिस नेशनल पार्क के नाम से। और इसका क्षेत्रफल की अगर हम बात करेंगे तो 4400 मतलब 4400 वर्ग किलोमीटर के अराउंड में ये दोस्तों फैला हुआ है, याद रखेंगे यहाँ पे। तो भारत का ये सबसे विशाल राष्ट्रीय उद्यान है, ये भी याद रखना है। हालांकि सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान जब आपसे पूछा जाए तो आप जिम कार्बेट नेशनल पार्क लगा सकते हैं दोस्तों, आपको बता दूं यहाँ पर। बाकी अन्य तरह से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आंसर्स आपके जो है ना गलत निकलते हैं। तो यहाँ हेमिस नेशनल राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पे सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर बी गाइस। चलिए, भारत का सबसे विशाल राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो यहाँ पर है हेमिस नेशनल राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपको लॉक करना था, जो सही है, एकदम राइट है। चलिए यहाँ पे हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और जो है क्वेश्चन नंबर टू दोस्तों। ये कहते हैं इनमें से कौन सा राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड की अध्यक्षता करता है, आप मुझे बताएंगे। इनमें ये पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड की अध्यक्षता करता है? ए राष्ट्रपति, बी पर्यावरण मंत्री, सी प्रधानमंत्री और डी उपराष्ट्रपति। ये कह रहे हैं who among the following chair are the national board of the wild life. आप मुझे बताएंगे who among the following chairs the national board for the wild life. यहाँ पे आंसर आपको देखना है क्वेश्चन नंबर दो का। चलिए यहाँ पर मैं देख पा रहा हूँ नेहा कुशवाहा जी यहाँ पर मौजूद हैं, यहाँ चंदन जी भी मौजूद हैं। चलिए वेरी गुड भाई चंदन। चलिए वेरी गुड दोस्तों, बहुत बढ़िया जवाब अभी तक आए हैं, मैं देख पा रहा हूँ। यहाँ पर अंजना श्रीवास्तव जी अभी अभी पहुँच रही है, अजय गिरी जी यहाँ पे बी लॉक कर रहे हैं पर्यावरण मंत्री। चलिए देखते हैं, आ, नेहा कुशवाहा भी बी लॉक कर रही है, अजय गिरी जी भी बी लॉक कर रहे हैं। चलिए भाई यहाँ पे अगर हम एक सही बात आपको बताएं तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका पर्यावरण मंत्री। इसका क्या ऑप्शन होगा? इसका होगा जो होगा पर्यावरण मंत्री यहाँ पे, ठीक है। इनमें से राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड की अध्यक्षता कौन करता है? तो ये राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड जो है इसकी अध्यक्षता जो होता है यहाँ पे पर्यावरण मंत्री करता है। और यहाँ पे क्या होता है एन बी डब्ल्यू एल, यहाँ पे क्या होता है एन बी डब्ल्यू एल की हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, ये क्या होता है एन बी डब्ल्यू एल का मतलब यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, ये राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड है जिसे आप एन बी डब्ल्यू एल के नाम से जानते हैं। याद रखिएगा 1986 में यहाँ पे अगर हम बात करेंगे, 1986 में जो एक पर्यावरण नीति आई हुई थी, 1986 के तहत एक जो पर्यावरण नीति आई थी उसमें जो यहाँ पे कहा गया था कि जो पर्यावरण राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड हैं इसकी अध्यक्षता पर्यावरण मंत्री करेगा। ये चीज़ें आप लोग याद रखेंगे और इसको इंग्लिश में एन बी डब्ल्यू एल कहते हैं। हाँ, अगर आपको एन बी डब्ल्यू एल का फॉर्म, फुल फॉर्म पता है तो मुझे आप ज़रूर बताएंगे दोस्तों। चलिए जल्दी से बताएंगे मुझे कि यहाँ पे इसका मीन्स क्या होता है। चलिए यहाँ अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो देखिए एन से क्या होता है भैया, एन से होता है नेशनल, बी से होता है बोर्ड, और यहाँ फोर डब्ल्यू से होता है वाइल्ड लाइफ, और एल से भी वहाँ पे लाइफ ही लिया जाता है। आपको बता दूँ तो ये वाइल्ड लाइफ के अंतर्गत आ जाता है दोस्तों। तो I think चीज़ें क्लियर है। इनमें से कौन सा राष्ट्रीय वन्य जीव बोर्ड है तो वो एन बी डब्ल्यू एल है, जिसे हम लोग national board of wild life कहते हैं। याद रखेंगे आप लोग इस चीज़ को। ये क्वेश्चन का फुल फॉर्म एक्चुअल एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। कहाँ पूछा जा चुका है? एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है। एक फुल फॉर्म आया था, हालांकि ये थोड़े से बड़े एग्जाम में आया था। बड़े एग्जाम कहने का तात्पर्य ये होते हैं जो थोड़े से हाई हाई लेवल के होते हैं ना, यूपीएससी लेवल के, वहाँ पूछा गया था एक फुल फॉर्म एनटीसीए का। एक्चुअली ये एनटीसीए एनवायरमेंटल से रिलेटेड है, इसलिए मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा ये एनटीसीए क्या होता है। चलिए इसका आपको केवल फुल फॉर्म बताना है और आप लोगों के यहाँ पे एक नंबर पूरे हो जाते हैं। यहाँ पर एक नंबर पूरे हो जाएंगे जब आप इसका फुल फॉर्म बताएंगे दोस्तों एनटीसीए का। किसका फुल फॉर्म बताने वाले हैं आप लोग? एनटीसीए का। चलिए वेरी गुड। ये क्या कह रहे हैं, दिल का नाम भी ले लो सर। हाँ चंदन कुमार जी किसका नाम ले लीजिए आप, ये कह रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आया। चलिए भाई चंदन कुमार जी क्या कहना चाहते हैं आप, थोड़ा सा स्पष्ट शब्दों में कहेंगे तो मेरे हिसाब से बेहतर रहेगा, मुझे भी सही लगेगा। एक मिनट दोस्तों थोड़ा सा। चलिए अमान मलिक जी यहाँ पर लॉक कर रहे हैं शायद आंसर्स को। चलिए देखते हैं अमान मलिक जी क्या लॉक किया है आप लोग ने। आ, मैंने क्या पूछा था, एनटी एनटीसीए का फुल फॉर्म पूछा था, किसी ने बताया यहाँ पर टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटीज़ कह रहे हैं यहाँ पे अमान मलिक जी। चलिए भाई यहाँ देखिए क्या है, एक हद तक आपने बहुत सही बताया अमान मलिक जी, और आपने बिल्कुल सही लिखा हुआ है। देखिए क्या है इसका full form, national tiger conservation authorities, जिसे हम लोग एनटीसीए कहते हैं। एनटीसीए का फुल फॉर्म क्या था, national tiger conservation and authorities इसका फुल फॉर्म है। और ये that's a very amazing question because of ये एक नंबर लेकर डूब गया था बच्चों के, वो मैंने आपको यहाँ एक नंबर दिलाने का पूरा प्रयास किया है इस सेशन के माध्यम से, इस धमाकेदार सेशन के माध्यम से दोस्तों। चलिए यहाँ पर देख पा रहा हूँ महेंद्र यादव जी, बिल्कुल आप अच्छा कर रहे हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। ये कहते हैं पर्यावरण की सुरक्षा हेतु भारत में कौन सा मंत्रालय कार्यरत है जो पर्यावरण को बचा रहा है, पर्यावरण को बचाने के लिए लगा हुआ है। एक्चुअली वो कौन सा मंत्रालय है जो पर्यावरण को सेव करने के लिए लगा हुआ है दोस्तों? देखिए एक प्रकार से अगर मैं कहूँ तो क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है इसका। आप क्या कहते हैं? गुड आफ्टरनून, यहाँ पे सीमा जी गुड आफ्टरनून। चंदन कुमार जी यहाँ पे कह रहे हैं, हाँ चलिए चंदन कुमार जी भी यहाँ पे फुल फॉर्म लिख रहे हैं। फेबुलस साक्षी यहाँ पे लिखा हुआ है, चलिए नाम तो अच्छा लिख लेते हैं आप लोग। प्रीति पासवान जी यहाँ पर, मंजू अहिरवार जी हैं यहाँ पे, शिल्पी शिल्पी कुमारी जी हैं। सर मेरा मोबाइल चोरी हो गया है इसलिए क्लास नहीं ले पा रही हूँ। अरे शिल्पी कुमारी जी कैसे चोरी हो गया आपका मोबाइल, ये तो बताइए आप। मोबाइल भी चोरी हो जाते हैं या घुमा दिया आपने? कीर्ति डहरिया जी यहाँ पर मौजूद है। चलिए देखिए इसका आंसर ही क्वेश्चन छुपा हुआ था। अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे ना जो रक्षा मंत्रालय पर्यावरण की सुरक्षा करने के लिए नहीं आता, गृह मंत्रालय नहीं आएगा, पर ये नहीं आएगा, जल शक्ति नियंत्रण नहीं आएगा। ये एक्चुअली जो है ना मिनिस्टर ऑफ एनवायरनमेंट जो होते हैं वो यहाँ पे एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के लिए कार्य करते हैं, एनवायरनमेंट को बचाना आदि चीज़ें यहाँ पे इनके अंतर्गत होती हैं। आगे चलते हैं, कहते हैं इनमें से कौन सा जीव पर्यावरण हितैषी कहा जाता है, आप ये बताएं। मतलब पर्यावरण के लिए ही लाभदायक है, पर्यावरण के लिए जरूरी है। मनुष्य तो नहीं हो सकता, <laughs> मेरे हिसाब से मनुष्य नहीं हो सकता, ये हंड्रेड एंड वन परसेंट है। मनुष्य कभी भी पर्यावरण के लिए लाभदायक नहीं रहा है, मैं आपको बता दूं नाइन्टी नाइन परसेंट अगर आप देखेंगे तो। पता नहीं सर क्या मजबूरी है, आप एग्ज़ाम हो गया है तो लर्निंग के लिए धरना करो फिर। चलिए नेहा कुशवाहा जी यहाँ पे कुछ कह रही हैं, दिल्ली में चोरी हो गई है सर, यहाँ बहुत चोर हैं। चलिए भाई शिल्पी कुमारी जी घर से हो गई हैं। चलिए देखिए क्या होता है, इनमें से कौन सा जीव जो होता है पर्यावरण हितैषी होता है। पर्यावरण हितैषी मतलब पर्यावरण के लिए ये फ्रेंडली होगा। Which of this organism can be called a eco friendly, है ना। देखिए यहाँ पे मनुष्य नहीं हो सकता, मैं मान नहीं सकता, बाघ हो नहीं सकता, क्योंकि बाघ ऐसा कोई कार्य नहीं कर रहा है, ठीक है। बाघ तो वो है जो हमसे छः गुना देख रहा है, यहाँ पे सुनने की शक्ति बड़ी तीक्ष्ण है इसकी, और ये इसमें ग्रुप की लीडर बाघिन है, आपको पता है। और नर बाघ जो होते हैं ग्रुप में नहीं पाए जाते हैं, चार पाँच साल के बड़े होने के बाद ग्रुप को छोड़ देते हैं, हमसे छः गुना ज़्यादा देख पाते हैं, और इनकी सुनने की शक्ति बहुत ज़्यादा तीक्ष्ण होती है। ये चीज़ आपको बाघ के बारे में एक बार गुर्रा दे तो लगभग तीन किलोमीटर तक की आवाज़ आपके सुनाई आती है, ये चीज़ें पूछी गई है। और ये अपना एरिया जो है ये मल मूत्र, मल मूत्र की गंध से जो होता है ये अपने एरिया को डिनोट करता है, अपने एरिया को पहचानता है। किससे पहचानता है? मल मूत्र की गंध से पहचानता है। ये भी चीज़ें आपको पता होना चाहिए दोस्तों, किससे पहचानता है? मल मूत्र की गंध से पहचानता है। अब ये चीज़ें हो गई। अब इसके बाद हम लोग चलते हैं गिद्ध के पास। देखिए गिद्ध को ना दो कैटेगरीज में रखा गया है। एक तो देखिए ये आ, मतलब स्क्वेंजर में भी आता है। स्क्वेंजर समझते हैं ना, अपघटन करता मैं, है ना। ये एक्चुअली मृतोपरजीवी में भी आता है, क्योंकि ये मरे हुए जीवों को खाता है। ये क्या होता है, मरे हुए जीवों को खाता है, इसलिए और पक्षियों से बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है, और पक्षियों से बिल्कुल अलग हो जाता है। ये भी चीज़ें याद रखेंगे, कैसा हो जाता है, और पक्षियों से बिल्कुल अलग हो जाता है और पक्षियों से बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। दोस्तों जो यहाँ पर जो गिद्ध होता है, ठीक है, क्योंकि ये क्या करता है, ये मरे हुए जीव जंतुओं को खाकर अपना भोजन प्राप्त करता है। और आपने देखा होगा, इसलिए ये पर्यावरण का इको फ्रेंडली होता है, क्योंकि भाई मरे हुए जंतु खराब हो रहे हैं, सड़ रहे हैं, बीमारियां फैलती है, और ये उन्हें खाकर स्वच्छ कर रहा है, साफ कर रहा है। तो एक्चुअली यहाँ पे जो गिद्ध हैं ये इको फ्रेंडली है। हालांकि मैं तो सबसे ज़्यादा इसमें पिग को भी मानता हूँ। जो आपका पिग होता है ना, that's amazing animals guys. ये एक ऐसा एनिमल यार जो मतलब पूरी गंदगी साफ कर देता है। तो ये I think बहुत बड़ा एक एनिमल है कहना चाहिए, और बहुत बड़ा काम ये करता है, है ना। जैसे सड़ी गली सब्जियां होती है उसे भी खा लेता है, बहुत सी चीज़ें ऐसी खा लेता है जो बहुत नुकसान पहुंचा सकती है हमें, पर्यावरण को बहुत नुकसान पहुंचा सकती है। तो मैं कहूँगा अगर ग्रेट जानवर मुझे यहाँ पे डिनोट करना चाहे तो शायद पिग को मैं करूँगा। आप लोग क्या कहते हैं, आप लोगों की राय भी आप बताइएगा। कौन सा व्यवसाय पर्यावरण हितैषी होता है। अब यहाँ पे एक बिजनेस की बात हो गई, एक व्यवसाय की बात हो गई है, है ना। यहाँ which business is a environment friendly, भाई कौन सा बिजनेस आप बनाओगे तो ये फ्रेंडली इन्वायरमेंट के लिए अच्छा माना जाएगा, आप मुझे ये बताएंगे, है ना। अगर आज फ्रेंडली की बात कर रहे हैं तो बांधों का निर्माण करेंगे तो क्या होता है, इसमें लाखों पेड़ डूब जाते हैं। कई बांध ऐसे होते हैं जो सैकड़ों किलोमीटर के होते हैं, 10 किलोमीटर 20 किलोमीटर तक के बांध बनाए जाते हैं, जिससे क्या होता है, यहाँ पे एक बड़ी हानि ये होती है बांध बनाने से कि कई वन खत्म हो जाते हैं इसमें, ठीक है। यहाँ एक्चुअली देखिए वाहन ड्राइविंग से तो मुझे नहीं लगता कि ये वाहन ड्राइविंग करने वाला जो व्यवसाय है ये पर्यावरण के लिए अच्छा होगा, बल्कि ये बुरा होगा, क्योंकि इसी से तो सी ओ टू निकल रही है, एस ओ फोर निकल रहा है, तो इसमें सबसे ज़्यादा क्या हो रहा है, हार्म हो रहा है, सबसे ज़्यादा क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है। ये चीज़ें आप लोग याद रखेंगे दोस्तों। अब यहाँ पे क्या होता है, मछली पकड़ना। मछली पकड़ने का हम लोग यहाँ पे देंगे तो भाई मछली पकड़ने से भी कुछ नहीं होगा, बांधों के निर्माण से भी नहीं होगा। बागबानी, बागबानी का मतलब होता है आप गार्डनिंग कर रहे हैं, आप गार्डन्स लगा रहे हैं, इसे हम लोग क्या कहते हैं, बागबानी कहते हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप लोग गार्डन का कार्य कर रहे हैं या गार्डन लगा रहे हैं, तो ये चीज़ें जो आ जाती है ना, ये बागबानी के अंतर्गत आ जाती है। ये चीज़ें आप लोग याद रखेंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये जो बागबानी होती है ना, इसके बारे में थोड़ा सा समझेंगे आप लोग। जो बागबानी होती है इस ये एनवायरनमेंट के लिए एक अच्छा कार्य कर रहे हैं। आप नर्सरी खोल के बैठे हुए हैं, आप पूरे प्लांट्स लगा रहे हैं, प्लांटेशन बेच रहे हैं, लोगों बा, लोग बाग भी पौधारोपण के लिए अवेयर हो रहे हैं। तो ये एक बहुत अच्छा व्यवसाय है बागबानी, जो एक्चुअली एनवायरमेंटल स्टडी के, के लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। अगला प्रश्न देखते हैं।
नेहा कुशवाहा जी कह रहे हैं, नेहा की बगिया आंसर होगा। चलिए, इनमें से कौन सा अभ्यारण्य असम में स्थित है? भाई असम ना अभ्यारण्यों के लिए जाना जाता है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। असम जो होता है ये अभ्यारण्यों के लिए जाना जाता है। मैं आपको पहले ही बता दूं, ऐसे बहुत सारे अभ्यारण्य हैं जो आपको असम में देखने को मिलते हैं। जैसे रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान की बात किया है, यहाँ पे बात किया है केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान की, राष्ट्रीय रा, राष्ट्र राजाजी राष्ट्रीय उद्यान की या कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान की। तो देखिए यहाँ पे एक्चुअल जो जवाब आता है असम के लिए, कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, ये एक जवाब आता है जो बहुत ही बेहतरीन है। हालांकि देखिए कोविड नाइन्टीन के कारण जो है अभी कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है बंद है, मैं आपको बता दूं अभी सारे मंदिर बंद है, कांजीरंगा राष्ट्र सारे राष्ट्रीय उद्यान बंद है, कुछ भी नहीं खुला हुआ है अभी भी। अगर देखेंगे शायद आपके इलाकों में खुला हो, पर इधर साइड नहीं खुला है कुछ भी, ठीक है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो मुझे नहीं लगता है कि रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पे असम में देखने को मिलता है, रॉन्ग आंसर है। रणथंभौर नेशनल पार्क असम पे नहीं है, ये चीज़ें आपको पता है। हालांकि देखिए कांजीरंगा जो राष्ट्रीय उद्यान है, हम कहें कांजीरंगा नेशनल पार्क, ये जो है एक्चुअली असम में देखने को मिलता है। कहाँ मिलता है ये? असम में देखने को मिलता है। और यहाँ एक सींग वाला गेंडा मिलेगा आपको। क्या मिलेगा? एक सींग वाला गेंडा। एक सींग वाला क्या होता है? गेंडा मिलता है। हालांकि यहाँ पे ना हाथी भी बहुत बड़ी क्वांटिटी में है, हाथी भी एक अच्छी खासी संख्याओं में मिलेंगे कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में। और एक्चुअल ये प्रसिद्ध हैं एक सींग वाले गेंडे के लिए, एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध हैं। हाँ, अगर इसकी बात करें ना तो ये बहुत बड़ा है यार, 430 किलोमीटर के आसपास इसका क्षेत्रफल है, आपको मैं बता दूं, है ना। और ये असम राज्य में आपको देखने को मिलता है। बहुत बढ़िया आप लोग कमेंट्स कर रहे हैं दोस्तों, बहुत बढ़िया, मैं देखते चल रहा हूँ आप लोगों के कमेंट्स को लगातार। और बिल्कुल, तो ये था कांजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में। हालांकि आप लोगों को पता होगा कि कांजीरंगा नेशनल पार्क ही एक इकलौता पार्क नहीं है असम में। असम में ऐसे कई पार्क आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं कांजीरंगा की तरह। तो चलिए थोड़ा सा उन पार्कों के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। जैसे थोड़ा सा आप नाम सुनेंगे और मुझे बताएंगे क्या आपको ये सारे नाम पता थे या नहीं थे, है ना। हम लोग यहाँ पे चलेंगे कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, मानस राष्ट्रीय उद्यान आपको पता है, औरंग राष्ट्रीय उद्यान पता है, ये सभी जो हैं एक्चुअली ये असम में स्थित हैं। पर इनमें से अगर हम बात करें कांजीरंगा और मानस जो हैं, कांजीरंगा और मानस जो हैं ये यूनेस्को की धरोहर में शामिल कर लिए गए हैं। जो यूनेस्को ने विश्व धरोहर बनाया ना, उसमें कांजीरंगा भी शामिल है। और ये जो आपका असम में है ना कांजीरंगा है और मानस राष्ट्रीय उद्यान, ये दोनों शामिल है, आप याद रखिएगा। हाँ, वेरी गुड गाइस, बहुत बढ़िया तरीके से आप लोग जवाब दे रहे हैं। मेरे हिसाब से अगला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लेंगे, बहुत बढ़िया रहेगा। भारत में राष्ट्रीय लकड़ी जीवाश्म पार्क किस राज्य में स्थित है? आप ही बताएंगे। राजस्थान, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, गोवा। गाइस चंदन कुमार शर्मा जी क्या कह रहे हैं यहाँ पे? चंदन कुमार शर्मा जी कुछ कहना चाह रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है।
चलिए अंजना जी यहाँ पर मौजूद है, सभी लोग मौजूद है एक प्रकार से अगर हम देखें तो यहाँ पे, और बहुत बढ़िया तरीके की परफॉर्मेंस आप लोगों की चल रही है, ये भी मैं देख पा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर सात है, आ, भारत का एक लकड़ी जीवाश्म पार्क जो होता है ये कहाँ पर स्थित है? एक नया क्वेश्चन, एक बहुत बेहतर क्वेश्चन आपके लिए। कर्नाटका यहाँ पे जवाब आ रहा है, गलत जवाब है कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, गोवा, ये सारे जवाब गलत हैं। तो इसका जवाब है केवीएस कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड इंटरव्यू में क्या क्वेश्चन पूछते हैं। आ, अच्छा शेख सीमा जी, देखिए अगर केवीएस का आप कॉन्ट्रैक्ट वाला देने जा रहे हैं तो कुछ नहीं है, आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे, आपके बारे में पूछा जाएगा, आपने क्या किया है, कितना आपके पास एक्सपीरियंस है, कब से आप पढ़ाना जानते हैं, कहाँ कहाँ आपने पढ़ाया हुआ है, एक पॉइंट ये आपसे ज़रूर पूछा जाएगा। साथ ही साथ आपको दूसरा पॉइंट पूछा जाएगा कंसर्न ऑफ your subjects. अगर हम बात करें जिस भी सब्जेक्ट से आप अप्लाई करने जा रही होंगी उसके बारे में कुछ क्वेश्चंस उठाए जा सकते हैं, बाकी और नथिंग एल्स। यहाँ पे कोई बहुत बड़ा इंटरव्यू नहीं है या कोई बहुत बड़ी सवाल जवाब नहीं होंगे वहाँ पे। आपकी पर्सनल चीज़ों के बारे में पूछा जाता है, आपके एक्सपीरियंस के बारे में, आप किस तरह की पढ़ा सकते हैं। हो सकता है कि पाँच दस मिनट आपको पढ़ा कर देखा जाए, पर ऐसा बहुत रेयर कंडीशन में नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट बेस है तो इसमें आपका क्वालिफिकेशन ही बोलता है, एक प्रकार से इंटरव्यू कम बोलता है, इसमें क्वालिफिकेशन ज़्यादा बोलता है, आपका आपका टीचिंग एक्सपीरियंस ज़्यादा बोलता है कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब में। याद रखिएगा आप कितने सालों से पढ़ा रहे हैं, ये ज़्यादा चीज़ें इफेक्ट करती हैं उनमें, ठीक है, आपने कहाँ कहाँ पढ़ाया हुआ है ये भी ज़्यादा चीज़ें इफेक्ट करती हैं। और उसके बाद फिर आपकी स्किल्स हैं कि आप किस तरह से वार्तालाप कर रहे हो, तो वो चीज़ें भी यहाँ पे ज़्यादा इफेक्ट करेगी। तो आपको बता दूँ, भारत में राष्ट्रीय लकड़ी जीवाश्म पार्क किस राज्य में स्थित है आपको बताना था। तो दोस्तों ये पहला एक नया क्वेश्चन था आप लोगों के लिए, जो था सातवें का पहला राजस्थान, इसके लिए सही जवाब था। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है आपको ये बताना है। एकमात्र तैरता हुआ पार्क जो भारत के किस राज्य में आपको देखने को मिलता है दोस्तों, चलिए जल्दी से मुझे बता देंगे आप लोग। यहाँ क्या कहा जा रहा है, यहाँ कहा जा रहा है विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे काफ़ी लोग ए लॉक कर रहे हैं। ये कहते हैं केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, ये एक तैरता हुआ पार्क है। दोस्तों देखिए यहीं पे एक चीज़ यहाँ लगा दिया है, ये कहाँ पर देखने को मिलता है, ये मणिपुर में देखने को मिलता है। अच्छा किसी से पूछा जाए अगर मणिपुर के किस जिले में मिलता है तो आपको क्या जिला याद है, जल्दी मुझे बताएं, मणिपुर के किस जिले में मिलता है। विष्णुपुर सुना होगा आपने, क्या सुना होगा आपने? आपने एक्चुअली सुना होगा विष्णुपुर, सुना है या नहीं सुना आप बताएं। यहाँ पे सुना होगा ना आपने विष्णुपुर।
तो एक्चुअली जो विष्णुपुर है वहाँ पे ये आपको देखने को मिलेगा। एक ज़िले का नाम है मणिपुर का एक ज़िला है विष्णुपुर, और विष्णुपुर में ये केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान आपको देखने को दोस्तों मिल जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे वन जो एब्सोल्युटली राइट है। हालांकि राष्ट्रीय उद्यान की बात अगर मैं खास तौर से बताऊं तो 40 वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। कितने में फैला हुआ है? 40 वर्ग किलोमीटर में ये फैला हुआ है। और पूरे विश्व में, भारतवर्ष में नहीं पूरे विश्व में ये एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों जो मणिपुर में है। और ये एक प्रसिद्ध झील है यहाँ पे, लोकतक झील। कौन सी झील है? लोकतक झील। लोकतक झील का एक अभिन्न हिस्सा है ये पार्क। याद रखिएगा किस झील का है? लोकतक झील का। ये क्वेश्चन आ सकता है, बन सकता है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे दोस्तों। सर पहली बार भी इंटरव्यू देने जाते हैं तो एक्सपीरियंस भी नहीं है। हाँ नहीं नहीं सीमा जी, मैं इंटरव्यू का एक्सपीरियंस नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ आपके टीचिंग एक्सपीरियंस की बात कर रहा हूँ। आपने कहीं और पढ़ाया हो, दूसरे कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाया हो, गेस्ट टीचर में पढ़ाया हो, आपने ट्यूशन्स पढ़ाई हो, आपने किसी एकेडमी किसी कोचिंग्स में पढ़ाया हो, उस एक्सपीरियंस की बात कर रहा हूँ मैं। ऐसा इंटरव्यू एक्सपीरियंस की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। आप ये आप गलत समझ रही हैं, ठीक है। आपने मतलब आपके टीचिंग एक्सपीरियंस कितना है आपके पास, मैं ये उसकी बात कर रहा था। एक्चुअली बहुत मैटर करता है टीचिंग एक्सपीरियंस। क्या हुआ भाई नेहा कुशवाहा जी? नेहा कुशवाहा जी कौन सा ठीक नहीं हुआ आप मुझे बताइए ज़रा, तो मैं थोड़ा सा देखना चाहूँगा क्या हुआ। रिंकी साहू जी कह रही है हमारा मध्य प्रदेश। हाँ देखिए, हाथी और बाघों के लिए प्रसिद्ध शिवपुरी राष्ट्र पार्क, राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है, आप ये बताइए। आ, सर मुझे अपना व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़िए। नहीं भाई बनीता वर्मा जी देखिए अभी यहाँ व्हाट्सएप ग्रुप का डिस्कशन नहीं होता, that is unacademy platform, यहाँ पे किसी प्रकार का कोई डिस्कशन नहीं होता व्हाट्सएप टेलीग्राम इन चीज़ों का, ठीक है। मंतोष कुमार जी, अजय गिरी जी, अंशु प्रजापति जी कह रहे हैं कमेंट ठीक से नहीं पढ़ते हैं, जो हम लिखते हैं वो नहीं, कमेंट ठीक से नहीं पढ़ते हैं, हम लिखते हैं वो नहीं। आ, क्या कहना चाह रहे हैं भाई, मैं तो आपको समझ नहीं आ रहा। आपको जो कमेंट लेता हूँ मैं सही नहीं लेता हूँ, उसमें ऐसा कुछ नहीं है। हालांकि यहाँ पे क्वेश्चन नंबर क्या था भाई आपके पास था क्वेश्चन नंबर नौ। हालांकि अच्छा क्वेश्चन था ये भी, that's a very good question, amazing question हम लोग इसे कह सकते हैं। एक अमेजिंग क्वेश्चन का इसे मैं टारगेट दे सकता हूँ, एक पार्ट कह सकता हूँ इसे। हाँ तो यहाँ देखिए क्या होता है दोस्तों, याद रखिएगा जो आज के क्वेश्चंस आ रहे हैं ना ये बहुत ही अमेजिंग है, पहली बात तो मैं आपको बता दूं। और ये आपको शायद आपकी पुस्तकों में एटलीस्ट एक साथ देखने को तो ना मिले ऐसी हम लोग उम्मीद कर सकते हैं, एक, एक, मतलब एक साथ मिल ही नहीं सकते हैं। इसका सही जवाब वैसे मध्य प्रदेश था, कोई दो राय नहीं है इसमें। हाथी या बाघों के लिए जो शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क है ये मध्य प्रदेश में स्थित है। मध्य प्रदेश को आप लोग इसलिए टाइगर स्टेट के नाम से भी जानते हैं क्योंकि टाइगरों की संख्या यहाँ सबसे ज़्यादा थी।
इसलिए इसे टाइगर स्टेट कह के भी संबोधित किया गया था। सर जी एनसीईआरटी पेडागॉजी भी घोल के पिला दीजिए। चलिए भाई, यहाँ दवा बिक रही है क्या, ये बताइए आप। रिंकी हाँ बोलने को लिखने को तो नहीं ना। भाई क्या हुआ, मुझे समझ नहीं आ रहा है, what is the matter guys, क्या चल रहा है। आगे चलते हैं, भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, चलिए आप मुझे बताएंगे। भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? चलिए, हाँ सर टीचिंग एक्सपीरियंस ही नहीं है, नहीं है भी कोर्स कम। हाँ कोई बात नहीं सीमा जी, अगर टीचिंग एक्सपीरियंस भी नहीं है ना तो आप बताइएगा कि हमने मतलब कोचिंग्स पढ़ाई है, ट्यूशन्स पढ़ाई हैं, पर ऐसा कोई स्कूल्स अभी यहाँ तक हमने नहीं पढ़ाए हैं, ऐसा आप लोग बता सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है उसमें। हम लोग बात करेंगे यहाँ पर कांजीरंगा, रणथंभौर, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान या दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान की हम लोग बात करेंगे। आप मुझे बताएंगे यहाँ जवाब आपका सी आना चाहिए, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। ये जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान का पहले नाम क्या था आप जानते हैं? इस चीज़ को ही नहीं जानते हैं, है ना। जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है और इसकी अगर स्थापना की हम लोग बात करें तो ये 1935 में जो बाघों की रक्षा के लिए नेशनल पार्क के रूप में स्थापित किया गया था। कब किया गया था? 1935 में गाइस। I think आपको बिलीव नहीं होगा सुनकर, 1935 इसका था, बिफोर फ्रीडम हम लोग कह सकते हैं। मुझे बोल रही है कि चलिए, हाँ तो बिफोर फ्रीडम हम लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं इसके लिए। और इसमें अगर आप पूरी डिटेल अगर इसकी देखते हैं दोस्तों, भारत के सबसे पुराने राष्ट्रीय उद्यान की, अगर जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान इसका नाम था, 1935 में ये जो बाघ था जिसे बंगाल टाइगर के नाम से जानते थे, उसे बचाने के लिए ये नेशनल पार्क बनाया गया था दोस्तों। हालांकि ये नेशनल पार्क कहाँ पर है आप ये बताएं, चलिए जल्दी बताएंगे कहाँ पर है दोस्तों। ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है। हाँ, हेली नेशनल पार्क यहाँ पे कह रहे हैं, जिम कार्बेट का पहले नाम था हेली राष्ट्रीय उद्यान था, बिल्कुल आपने सही कहा है, कोई गलत नहीं कहा आपने। हालांकि देखिए यहाँ पे जो ये स्थित हैं ये उत्तराखंड में है। कहाँ पर है ये? ये भैया आपका उत्तराखंड, उत्तराखंड में ये स्थित है। कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड में स्थित है, देखने को मिलेगा आपको उत्तराखंड में, उत्तराखंड के नैनीताल में। कई बार क्या होगा, ये नैनी लिखकर आएगा ना, जब आप लोग यहाँ पे क्या होंगे थोड़ा सा मिस्टेक कर जाएंगे, है ना। तो ये उत्तराखंड के नैनीताल में स्थित है, उत्तराखंड के नैनीताल में स्थित है। भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान जो है ये जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है, ये उत्तराखंड के नैनीताल के रामनगर के पास स्थित है। कहाँ पर है? रामनगर के पास स्थित है। और जिम कार्बेट इसका नाम रखा गया था। थोड़ी सी इसके नाम में कई बार बदलाव भी हुए हैं, कई बार इसका नाम बदला गया है। आपको मैं बता दूं इसके अलग-अलग नाम थे, लगभग 3 बार इसका नाम जो है बदल दिया गया है, आपको ये बता दें दोस्तों। तो चलिए यहाँ पर हम लोग चलते हैं अगला, अगले प्रश्न पे। इनमें से किस संगठन का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में स्थित है, आप ये बताएंगे। चलिए किसका आंसर सी होगा भैया? हाँ सी आंसर होगा ना इसका, कौन कौन कह रहा है नहीं होगा, आप ये बताइए। हालांकि एक बात ये बताइए मुझे आप, दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? चलो देखते हैं ना कौन कौन इसके बारे में जवाब दे पाता है। सर जी एनसीईआरटी CTET पेडागॉजी तीस में से तीस नंबर घोल के पिला दीजिए। भाई सुभाष चंद्र जी कहते हैं ना यार, बिना सेवा के मेवा नहीं मिलता है ना, नो गेन नो पेन की हम लोग बात करेंगे तो आप मेहनत करोगे ना तो आपको अच्छे नंबर आएंगे आपके। अगर आप एक्चुअली मेहनत नहीं करेंगे तो नहीं आएंगे, ये चीज़ें बात है, है ना। ये ना जम्मू एंड कश्मीर में है। कहाँ पे भी है दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान जो है ये जम्मू एंड कश्मीर में आपको देखने को मिलता है। कहाँ मिलता है? जम्मू एंड कश्मीर में आपको देखने को मिलता है। और ये श्रीनगर तक फैला हुआ है, लगभग 22 किलोमीटर के आसपास ये राष्ट्रीय उद्यान आपको देखने को मिलता है। ये राष्ट्रीय उद्यान जो होते हैं ये जो कहना चाहिए 1981 में इसे बनाया गया था राष्ट्रीय उद्यान। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे हंगुल, हंगुल देखने को मिलती है। हंगुल मतलब क्या होता है? काश्मीरी हिरण। एक काश्मीरी हिरण होती है जिसे हंगुल कहा जाता है। और ये दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान जो होता है अपने हंगुल के लिए जाना जाता है, अपनी काश्मीरी हिरण के लिए जाना जाता है। देखिए कोई ना कोई जो राष्ट्रीय उद्यान होते हैं इनकी अपनी ही विशेषताएं होती है, इनमें अपनी कुछ स्पेसिफिक जाति होती है, स्पेसिफिक प्रजाति होती है जो वहाँ पर पाई जाती है। ये कहते हैं इनमें से किस संगठन का मुख्यालय स्विट्जरलैंड में स्थित है? आप बताएं कौन सा संगठन है जो स्विट्जरलैंड में आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों। World wide fund for nature, विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व बैंक या संयुक्त राष्ट्र संघ। हालांकि देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन है बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपको ये तो बात बता दूं यहाँ पे, that's a very good question, question number 11 है। चलिए आप लोग जवाब दे देंगे किसका संगठन मुख्यालय स्विट्जरलैंड में स्थित है दोस्तों, आप ये बताएंगे। चलिए जल्दी फटाफट बता देंगे, बढ़िया रहेगा। World wide fund for nature इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा? देखिए बहुत जवाब गलत आए हैं आपके, कोई बात नहीं। World wide fund for nature जिसे जानते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, ठीक है। पहले वर्ल्ड वाइड फंड हुआ फंड हुआ करता था, एक W W world wide fight भी हुआ करती थी, आपको बता दूं एक क्या था, वर्ल्ड वाइड फाइट भी हुआ करती थी, आपको पता होगा। हालांकि उसमें लोगों की जान जाने लगी, इसलिए डब्ल्यू डब्ल्यू ई कर दिया गया उसे, है ना, वर्ल्ड वाइड एंटरटेनमेंट कर दिया गया, क्योंकि वो जब फाइट थी तो उसमें क्या था, जान भी चली जाती थी, तो उससे कुछ वो नहीं था, है ना। 1961 के आसपास इसका फाउंडेशन हुआ था डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का, और <clears throat> ये एक गैर सरकारी संस्था है, ये कोई सरकारी संस्था नहीं है, ये एक प्रकार का एनजीओ है, ये एक प्रकार का गैर सरकारी संस्थान है दोस्तों। और ये वन्य जीव संरक्षण के लिए कार्य करता है, वन्य और पौधों को बचाने के लिए, वन्य जीव को बचाने के लिए ये पूरे विश्वव्यापी तरीके से कार्य करता है, पूरे विश्व में काम करता है। और इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलता है स्विट्जरलैंड में। कहाँ मिलता है? स्विट्जरलैंड में मिलता है दोस्तों। आगे चलते हैं, हाँ ये सही है ना भैया उसका। चलिए आगे चलते हैं, हम बात करेंगे शंकुधारी वनों की। चलिए शंकुधारी वन कौन से वन होते हैं आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, ट्वेल्व का जवाब आपको बताना है दोस्तों। शंकुधारी वन कौन से वन होते हैं? अमान जी के कौन से कीबोर्ड हैं भाई, क्या हुआ? शायद कंप्यूटर में देख रहा हूँ, कंप्यूटर का की, कीबोर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं दोस्तों। टेगा वन जवाब आता है, टेगा वन। टेगा वन दोस्तों अगर आप बात कर रहे हैं तो जो टेगा वन होता है, टेगा वन, बिल्कुल तोमर जी आप सही कह रहे हैं, टेगा one is the right answer है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। हाँ अगर आप लोग यहाँ पे टेगा वन की बात कर रहे हैं दोस्तों तो देखिए ये एक प्रकार के शंकुधारी जंगलों में मिलते हैं आपको। शंकुधारी वनों के बारे में I think आपने ज़रूर सुना ही होगा मेरे हिसाब से अगर हम लोग देखें तो। आ, मैं अब बोलूँगी नहीं, चलिए ठीक है। आ, दोस्तों देखिए क्या होता है, टेगा वन में ना आपको शंकुधारी वृक्ष देखने को मिलते हैं। शंकुधारी वृक्ष क्या होते हैं आप ये बताएं। चलिए ये सब चीज़ छोड़ते हैं, पहले हम आते हैं अगले पॉइंट के ऊपर जो है आपके पास इंद्रावती। एक मिनट गाइस, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है आपको ये बताना है। या इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, हालांकि ये राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बहुत कम पूछा जाता है, मैं आपको बता दूं उतना ज़्यादा नहीं पूछा जाता है इसके बारे में, इसलिए क्या होता है काफ़ी कम लोगों को पता है। हालांकि इंद्रावती एक नदी का नाम है, मैं आपको बता दूं ये इंद्रावती जो है ना एक राष्ट्रीय उद्यान तो है चलिए, पर एक नदी है ये इंद्रावती जो है ना एक नदी है और नदी के किनारे बसा हुआ ये राष्ट्रीय उद्यान है। और ये राष्ट्रीय उद्यान में आपको दुर्लभ जंगली भैंसा, ठीक है, की अंतिम आबादी देखने को मिलेगी। मतलब एक जंगली भैंसा होता है, बहुत दुर्लभ हो चुका है, बहुत जंगली भैंसे बहुत कम बचे हुए हैं, उनकी एक प्रजाति आपको ये इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान में देखने को मिलेगी। मतलब आपसे कोई पूछा जाए कि ये किसके लिए फेमस है, तो ये जंगली जंगली भैंसे के लिए फेमस है। किसके लिए फेमस है? जंगली भैंसे के लिए फेमस रहा है जो आपका इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है, ये जंगली भैंसे के लिए फेमस रहा है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, यहाँ पे क्या हुआ भैया, तो इसका जवाब क्या आता है सही, इसका जवाब आता है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान पहले मध्य प्रदेश में हुआ करता था, पर जब मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से अलग हुआ तो ये छत्तीसगढ़ पहुंच गया। तो छत्तीसगढ़ राज्य में बीजापुर जिले, कहाँ पे? छत्तीसगढ़ राज्य में बीजापुर जिले में आपको ये इंद्रावती नदी मिलेगी और उसी इंद्रावती नदी के तटों में बसा हुआ ये इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान आपको देखने को मिलेगा। I hope आप लोगों ने इस राष्ट्रीय उद्यान के बारे में जो मैंने जानकारी दी है आपको, ये बिल्कुल क्लियर है आपको। आगे चलते हैं, हम चलते हैं रणथंभौर राष्ट्रीय अभ्यारण्य की तरफ। तो क्या क्वेश्चन है हमारे पास, रणथंभौर वन्य जीव अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? चलो ये मेरे हिसाब से पता होगा आप लोगों को कि रणथंभौर वन्य जीव अभ्यारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है। सफेद बाघ, काला हिरण, एशियाई हाथी या भारतीय गेंडा। दोस्तों आप ये बताएंगे। चलिए पहले आपके आंसर्स देखने चाहूँगा मैं, मुझे भी ले जाना। चलिए भाई आ, कीर्ति जी, हाँ जवाब आपके आ रहे हैं बी, काला हिरण यहाँ पे आ रहा है। मैं देख रहा पा रहा हूँ यहाँ पे मैक्सिमम जवाब मुझे काला हिरण के मिल रहे हैं। ये देख लीजिए यहाँ पे कह रहे हैं कि रणथंभौर वन्य जीव अभ्यारण्य जो है जिसमें काला हिरण देखने को आपको मिलता है। चलिए भाई ये कहाँ तक सही है कहाँ तक गलत है ये चीज़ें भी आपको अब देखकर मुझे बतानी होगी, आ, मतलब आपका आंसर क्लियर करना होगा। पर इतने ज़्यादा आंसर आपके जो आए हुए हैं वो सही आए हुए हैं, कुछ गलत नहीं आए हुए हैं। हालांकि देखिए रणथंभौर वन्य जीव अभ्यारण्य जो है एक्चुअली ये ए, काले हिरण के लिए ही जाना जाता है, ये बात सच है आपकी। और यहाँ बाघों के लिए भी जाना जाता है, पर हम लोग कहें कि सफ़ेद बाघों के लिए जाना जा रहा है तो ये चीज़ें गलत हो जाएगी, सफ़ेद बाघों के लिए नहीं जाना जाता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखें, मुझे ये बताइए कि ये जो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है किस राज्य में स्थित है, जल्दी से मुझे बता देंगे आप लोग ताकि मैं आगे चलूँ उसके बाद। चलिए मैं वेट कर रहा हूँ कि किस राज्य में आंसर आएगा आप लोगों का, उसके लिए मैं वेट कर रहा हूँ दोस्तों। चलिए राजस्थान जवाब आना था, इसका काफ़ी समय ले लिया। इस चीज़ के लिए एक छोटे से जवाब के लिए आप लोगों ने इतना समय मत लीजिए भाई। राजस्थान, राजस्थान जो है इसके लिए राइट आंसर होगा रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो है काले हिरण के लिए जाना जाता है। और यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो हम्म डम्फा, डम्फा टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है आपको ये बताना है। मिजोरम, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड या दोस्तों असम। आप ये बताइए डम्फा टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है, आप ये बताइए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही जवाब क्या आता है, डम्फा टाइगर रिजर्व भारत के किस राज्य में स्थित है, आपको ये बताना है। मिजोरम, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड या असम।
चलिए मिजोरम इसका राइट आंसर था। ओके बाबू अपना, हाँ चलिए मिजोरम इसके लिए राइट आंसर था। दम्फा टाइगर रिजर्व भैया ये मिजोरम में यार, आप कहाँ जवाब दे रहे हो मुझे समझ नहीं आता। इतना लेट जवाब दे रहे हो उसके बावजूद भी आप सही जवाब नहीं दे रहे हो, मुझे ये समझ नहीं आता ऐसा क्यों गाइस। दम्फा टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर है? ये मिजोरम में देखने को मिलता है। ये याद कर लीजिए आप लोग, थोड़ा सा इसे ना नोट कर लीजिए। और भारत का ये बाघ अभ्यारण्य है, ये बाघों के लिए जाना जाता है, बाघों को बचाने के लिए कार्य किया जाता है, याद रखिएगा। उन्नीस सौ चौरानवे की बात थी जब इसे बाघ आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था 1994 में, उन्नीस सौ चौरानवे में। जलवायु परिवर्तन का प्रमुख कारण क्या होता है आप बताएं। चलिए किरण धैर्य जी कह रहे हैं हम बहुत पहले से दे दे रहे हैं पर आप पढ़ नहीं रहे हैं। चलिए भैया देखते हैं। देखिए क्या होता है, जलवायु परिवर्तन के लिए दो कारण बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं, आप बताएंगे क्या क्या। एक होता है आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट। क्या होता है ग्रीन हाउस इफेक्ट? क्या होता है ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है, या हम दूसरा कह सकते हैं ग्लोबल, क्या कह सकते हैं हम लोग, ग्लोबल वार्मिंग। क्या कह सकते हैं हम लोग, ग्लोबल वार्मिंग कह सकते हैं। ये दो चीज़ें जो होती है बहुत महत्वपूर्ण होती है। इनमें क्या होता है, ऐसी गैसेस प्रोड्यूस होती है जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर चेंज कर देती है। जैसे आपने देखा होगा सी ओ टू हो गया है, जैसे कि मीथेन हो गया है, जैसे कि नाइट्रस ऑक्साइड हो गया है, है ना, C O two, methane, nitrous oxide, carbon dioxide हम लोग कह सकते हैं इस चीज़ को। और जलवाष्प जो होते हैं, जो स्ट्रीम्स वगैरह होती हैं, ये जलवायु परिवर्तन का एक प्रमुख कारण बनकर आती है दोस्तों। तो यहाँ पर ये चीज़ें आपको लॉक करनी थी, that is the global warming. Global warming क्या है थोड़ा सा समझ लेते हैं भैया। ग्लोबल वार्मिंग मतलब यहाँ पूरे विश्व स्तर में एक वार्निंग दी गई है सभी को कि भाई अगर आप इस तरह का ही बिहेवियर करते रहेंगे और लगातार आप सी ओ टू का लेवल बढ़ाते रहेंगे और लगातार यहाँ पे पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा, बढ़ता चला जाएगा, तो जो ग्लेशियर होते हैं, ग्लेशियर मतलब जैसे कि हिमालय है, हिमालय का जो बर्फ है ये पिघलेगा अधिक तापमान के कारण और ये पिघलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे जैसे पिघलेगा तो समुद्र का जल स्तर बढ़ जाएगा और जो आपका इकहत्तर परसेंट जल है ये और भी ज़्यादा होने लग जाएगा और इससे क्या हो सकता है, तबाही हो सकती है, बाढ़ आ सकती है, फ्लड आ सकती है। इससे बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो सकती है जो बेहद कहना चाहिए त्रासदी को जन्म दे सकती है। इसलिए ग्लोबल वार्मिंग दी गई है लोगों के कि भाई आप संभल जाइए, अभी भी समय है, अगर नहीं संभलना है तो फिर आपकी मर्जी है, आप देखिए जो कर सकते हैं आप लोग। ये चीज़ें यहाँ पे बताई गई। और किसी कोई सवाल भाई यहाँ पे इस चीज़ को लेकर?
हाँ चलिए अगला क्वेश्चन आ गया, भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र किस शहर में स्थित है दोस्तों? आप बताइए, शहर का नाम आपको बताना है। भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र किस शहर में देखने को मिलता है? In which city of the zoological survey of India established? Guys आप मुझे बताएंगे कहाँ पर ये चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। कदाम्बनी जी हैं, अजय गिरी जी यहाँ पर हैं, चंदन कुमार जी यहाँ पर हैं, मंजूलता जी हैं, अजय गिरी जी हैं, बहुत बहुत बढ़िया। यहाँ सभी का जवाब अगर कोलकाता आ रहा हो तो you are absolutely right, एक नंबर आप लोग इसमें प्लस कर लीजिए। कोलकाता इसका सही जवाब आ जाता है दोस्तों। कौन सा सही जवाब आ जाता है इसका? कोलकाता सही जवाब आ जाता है, आप इस चीज़ को याद रखेंगे, कोलकाता इसका सही जवाब आ जाता है। भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण केंद्र किस शहर में स्थित है? तो ये कोलकाता में आपको देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन आपके अंदर आ जाता है चिपको आंदोलन का। चलिए चिपको आंदोलन आ चुका है। इस जंगल के उपकार मिट्टी पानी और बयार जिंदा रहने का है आधार, तो ये किस पर्यावरण आंदोलन का एक नारा था? देखिए ये नारा बिल्कुल फ्रेश है आप लोगों के लिए। पहली बात मैं आपको बता दूं, that is a fresh नारा। सब गलत हो रहा है नेहा पासवान जी, गलत क्यों हो रहा है? आप लोग वार्तालाप करते हैं ना इसलिए गलत हो रहा है, मेरे को लग रहा है भाई कोई चांस नहीं है। इस जंगल के उपकार मिट्टी पानी और बयार जिंदा रहना रहने का है आधार। दोस्तों ये बड़ा ही अच्छा एक नारा है, बहुत फेमस नारा रहा है और कहना चाहिए नारा आप पहली बार मेरे हिसाब से सुन रहे होंगे और ये चिपको नारा का है। हालांकि हमने चिपको नारा में एक सुना था पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था है। हमने क्या सुना? पारिस्थितिकी स्थायी अर्थव्यवस्था है। यहाँ पर ये जवाब हमने सुना था, ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर राइट आंसर निकल कर आ जाता है दोस्तों, याद रखिएगा आप लोग। अगला क्वेश्चन चलते हैं, सरिस्का पक्षी उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? सरिस्का पक्षी उद्यान ये भारत के किस राज्य में स्थित है? सारिस्का पक्षी उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? अलवार का नाम सुना है आपने? अलवार राजस्थान, अलवार राजस्थान में आपको ये अभ्यारण्य देखने को मिलता है। हालांकि भारत सरकार की हम बात करेंगे, 1958 में भारत सरकार ने इसे वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में घोषित किया था, आपको बता दूं। और 1979 में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में भी शामिल किया गया है। 1979 में इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया है, ये याद रखेंगे आप लोग। और ये राजस्थान अलवार में देखने को मिलता है। कहाँ मिलता है ये? ये मिल जाता है आपको राजस्थान अलवार जिले में मिल जाता है। ये चीजें आप लोग याद रखेंगे। गंगा नदी किस शहर में सबसे ज्यादा प्रदूषित होती है आप बताएं? गंगा नदी जो होती है किस शहर में सबसे ज्यादा प्रदूषित होती है? बनारस, प्रयागराज, कानपुर या हरिद्वार? चलिए ये क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन है यार जो बहुत ही एक उम्दा क्वेश्चन है, एक अच्छा क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन आपके बुक में नहीं मिलते हैं आपको, ये बात पक्की है, ये बात पक्की है। अगर समय सीमा की बात करें तो केवल नौ मिनट की सीमा हमारे अंदर है, तो नौ मिनट में देखते हैं क्या धमाल मचाते हैं हम लोग। जंगल हमारा मायका है और हम इसी नहीं काटने देंगे, यही ही चिपको आंदोलन का नारा। चलिए भाई, ये भी एक अच्छा नारा बता रही है। एक हल्की सी बफरिंग हुई थी क्या अभी? हल्की सी बफरिंग हुई थी गाइस क्या? अभी नहीं हुई? आप मुझे बताएं, मुझे ऐसा लग रहा है कि हल्की सी बफरिंग हुई थी। ठीक है, यहाँ पे देखिए कानपुर, कानपुर में जब जाती है ना गंगा सबसे ज़्यादा प्रदूषित मानी जाती है। आपको बता दूं यहाँ पर प्रयागराज में तो नहीं, कानपुर में सबसे ज़्यादा प्रदूषित मानी गई है। यहाँ पे ये बताया गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वनस्पति के सड़ने गलने से प्राप्त होने वाली गैस कौन सी होती है? आप ये बताएं, जब वनस्पति गल रही है, सड़ रही, सड़ गल रही है, तो इसमें कौन सी गैस प्राप्त होती है? नहीं, आपने देखा था जैसे धान की खेती होती है। सर आप शांत हो जाते हैं तो सब लोग सोचते हैं बफरिंग हो रही है। चलिए नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ क्या बफरिंग हो रही है क्या? मैं इसलिए शांत हुआ था कि वहाँ मुझे बफरिंग दिख रही थी मेरे डिवाइस में, इसलिए मैंने आपसे सवाल किया कि बफरिंग हो रही है क्या, इसलिए तो मैं शांत हो गया था कि भाई आपको बफरिंग का इशू आ रहा होगा, बाकी आ नहीं रही बफरिंग का इशू, आपको बता दूँ। चलिए यहाँ जवाब था मीथेन। ऑक्सीजन निकल नहीं सकती भैया, कार्बन डाइऑक्साइड भी नहीं निकलती है, वनस्पति गलने से मीथेन गैस निकलती है। कौन सी गैस निकलती है? मीथेन गैस निकलती है। मेरे हिसाब से काफ़ी लोगों को पता था ये बात, काफ़ी लोगों ने सही जवाब भी दिया है। वेरी गुड दोस्तों, Rinki Sahu ji very good, Ajay Giri ji very nice. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। गुजरात में गिर गिर के वन मुख्य रूप से किस पशु के संरक्षण के लिए जाने जाते हैं? मेरे हिसाब से ये सभी को पता है कि गुजरात का जो गिर वन है ये किस चीज़ को सुरक्षित कर रहा है। आज आप देख रहे हैं यहाँ पे गुजरात के गिर वन, गिर वन में। चलिए आप लोग लॉक करते चलेंगे, बहुत बढ़िया रहेगा। और शाम छः बजे कौन कौन आ रहा है आज ये बताइए भाई। जो शाम छः बजे आ जाएगा unacademy के लर्निंग ऐप पर, उनसे कहूँगा कि ये ई फोर का कोड इस्तेमाल करते हुए आइएगा या ए सी ए लाइव का इस्तेमाल करते हुए आइएगा। आज शाम छः बजे एक धमाकेदार क्लास होने वाली, एक उमदा क्लास होने वाली, ज़बरदस्त क्लास हम लोग करेंगे। अभी मैं उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा आप लोगों को, तो वो आप लोग शेयर भी कर सकते हैं उस चीज़ को, है ना। या मेरी प्रोफाइल में जाके भी आप लिंक निकाल सकते हैं। तो यहाँ सी आपको जवाब देना था, क्या जवाब देना था? सी। क्या बात है भाई, अंशु प्रजापति जी बिल्कुल।
हाँ चलिए अपुन आएगा ये कह रहे हैं सुप्रजापति जी, अपुन आएगा तो भाई आप ज़रूर आइए, कहना चाहिए। एक सी वाले गेंडे नहीं, एक सिंग वाला गेंडा नहीं, वो तो भाई गुजरात में नहीं है, असम में है वो, है ना। एक सिंग वाला जो गेंडा है ये असम में है, गुजरात में देखने को नहीं मिलता है। गुजरात शेरों का है, ठीक है। मोदी जी वहाँ दिखाई देंगे आपको गुजरात, है ना। तो यहाँ पे चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस है, पृथ्वी की कुल सतह में कितने प्रतिशत सतह पर पानी होता है, आप ये बताइए। सत्तर प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत यहाँ पे सही जवाब आता है दोस्तों, सेवेंटी परसेंट यहाँ पे सही होता है। पृथ्वी की कुल सतह के कितने प्रतिशत सतह पर पानी है आपको ये बताना, तो लगभग seventy percent, seventy one percent में पानी ही पानी है, आप तो देखते हैं। इनमें से कौन सा दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है? मेरे हिसाब से this is the favourite day, आप लोगों का बहुत चर्चाओं में रहने वाला दिन आज का जो दिन है, 22, आज का दिन नहीं मतलब 22 अप्रैल का दिन। चलिए आप लोगों को जवाब दे दीजिए मुझे फटाफट। बहुत बढ़िया आपके कमेंट्स मुझे देखने को मिल रहे हैं। यहाँ जवाब आता है पृथ्वी दिवस। क्या जवाब आता है? पृथ्वी दिवस the right answer. Earth day क्या आता है भैया यहाँ पे? अर्थ डे इसका राइट आंसर निकल कर आ जाता है। पृथ्वी दिवस इसका सही जवाब निकल कर आता है। दैट्स अमेजिंग आंसर्स गाइस, आप लोगों के बहुत ही अच्छे आंसर्स मिलते हैं, बहुत ही फेबुलस आंसर आप लोगों के मिलते हैं मुझे, जो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं ज़्यादा देखता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आंसर्स करेक्ट बैठ रहे हैं, मतलब आप लोगों की स्टडी फोकस आप लोगों का बढ़ रहा है, ये देखता हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। आगे चलते हैं, कहते हैं संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ पर बनाया गया है, आपको ये बताना है। चलिए अब उतनी उमदा आज बहुत एक्सप्लेनेशन करने का मैंने प्रयास किया, आप लोगों को एक ऐसा एक्सप्लेनेशन देने का प्रयास किया हूँ जो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट होगा इस, ठीक है। देखिए कल जब हम लोग मुलाकात, हालांकि देखिए कल तो यार मेरी मुलाकात यहाँ पे नहीं हो पाएगी आप लोगों से, क्योंकि कल थर्सडे का दिन रहेगा, तो कल तो शायद मैं प्लस में रहूँगा यहाँ पे। हालांकि नेक्स्ट मंथ कुछ ऐसा मैं डिस्कस करके आऊँगा यहाँ पे कि भाई आप लोगों के लिए प्लस का जो सेशन है वो हम लोग अलग करें, ये वाला सेशन हम लोग अलग करें, ऐसा हम लोग कोशिश करेंगे। ये तीसों के तीस दिन हो जाए और वो भी अलग से हो जाए प्लस का, ऐसा हम लोग कुछ कोशिश करेंगे। ये कहते हैं संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है, आपको देखना है केन्या, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया या दोस्तों ब्राज़ील की हम लोग बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसका सही जवाब केन्या था, Kenya is the right answer, option number A जो होगा केन्या इसका सही जवाब आएगा। इनमें से कौन सा वृक्ष पर्यावरण के लिए वरदान साबित हुआ है?
आम ने तो ऐसा कुछ नहीं किया, आम तो भारत का राष्ट्रीय फल बना है बस। भारत का राष्ट्रीय फल बना हुआ है आम। और दोस्तों देखिए क्या है, भारत का जो राष्ट्रीय फल बना हुआ है आम यहाँ पर, और इनमें से कौन सा वृक्ष जो है पर्यावरण के लिए वरदान सिद्ध हुआ है, तो वो दोस्तों आम सिद्ध नहीं हुआ है, वो पीपल सिद्ध हुआ है। पीपल इसलिए सिद्ध हुआ है क्योंकि यहाँ पे जो है ये ट्वेंटी फोर आवर्स आपको ऑक्सीजन प्रोवाइड कर रहा है, लगातार आपको ओ टू देता चला जा रहा है, इसलिए भी हम लोग कह सकते हैं कि ये पर्यावरण के लिए एक वरदान सिद्ध हुआ है, यहाँ पर हम लोग ये कह सकते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, भारत में वन संरक्षण से संबंधित कौन सा उत्सव मनाया जाता है, आप ये बताएंगे। वन संरक्षण से संबंधित कौन सा उत्सव मनाया जाता है, सत्ताईस नंबर का प्रश्न है। भैया वन महोत्सव मनाया जाता है, आप लोग जानते ही हैं। यहाँ पे वन महोत्सव सेलिब्रेट किया जाता है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन में चलता हूँ, किस व्यवसाय से पर्यावरण को सर्वाधिक क्षति पहुंचती है, आप बताएं। कौन सा ऐसा व्यवसाय करते होंगे जिससे पर्यावरण को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंच रहा है दोस्तों। हालांकि देखिए समय पर्याप्त है हमारे पास, मैं देख पा रहा हूँ हमारे पास अभी दो मिनट पूरे पूरे शेष बचे हुए हैं, तो दो मिनट में धमाल करते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। किस व्यवसाय में पर्यावरण को सर्वाधिक क्षति होती है, तो देखिए आज जो इंडस्ट्रियल्स हैं आपकी, जो उद्योग बड़े बड़े चल रहे हैं ना, ये बड़े बड़े जो उद्योग आते हैं आपके, ये बड़े बड़े उद्योगों के माध्यम से यहाँ पे क्या होता है, बड़े ही चिमनियाँ, प्रदूषण, आउटलेट नदियों में डाला जा रहा है, तो इनके माध्यम से अगर आप देखेंगे तो सर्वाधिक क्षति होती हुई आपको यहाँ दिखाई देगी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का नामांकन किस स्वाधीनता सेनानी के राजनेता के नाम पर किया गया है, आप ये बताइए। आपको बताना है, मदन मोहन मालवीय, बाल गंगाधर तिलक, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, राजा राम मोहन राय। दोस्तों ये चीज़ें हैं, आपको उनतीस नंबर का क्वेश्चन का जवाब आपको देना है दोस्तों। क्या जवाब इसका निकल कर आता है, राइट, तो इसका राइट आंसर आता है राजगोपालचारी। राजगोपालचारी इसके लिए राइट आंसर आता है। हालांकि एक अंतिम प्रश्न के साथ हम लोग यहाँ पे सेशन ले रहे हैं और इसका समापन भी करेंगे एक अंतिम प्रश्न के साथ दोस्तों। मजा आया होगा तो यार वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा। राजा जी, मोतीचूर और चिल्ला अभ्यारण्य को विलय करके कौन सा एक अभ्यारण्य बनाया गया? वेरी गुड। देखिए इसका आंसर मैं नहीं देने वाला, अभी हाल ही में कुछ देर के बाद मैं इसका आपको पीडीएफ प्रोवाइड करूंगा, तब आप इसका आंसर ले लीजिएगा, ठीक है। आ, तो दोस्तों आज मुझे से केवल छत्तीस लाइक दिखाई दे रही है, ऐसा क्यों गाइस, आप लोग लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं? इतना अच्छा सेशन है, आप मेरे हिसाब से लगभग सौ डेढ़ सौ लोग अभी देख लिया होगा अभी तक, तो इसको ज़्यादा लोगों ने देख लिया होगा। तो आप लोग इसमें एक्चुअली यहाँ पर वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं यार, ये बात सही नहीं लग रही है। बाकी लाइक करते हुए चलेंगे, unacademy को भी अच्छा लगेगा, हमें भी अच्छा लगेगा, सभी को अच्छा लगेगा, एक अलग ही सेशन बनेगा, एक अलग ही उम्दा डिस्कशन होगा आप लोगों से दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद आप तमाम लोगों का जुड़ने के लिए दोस्तों। Thank you so much everyone to watching this video and don't forget to like and subscribe. शाम छः बजे unacademy पर जरूर आइएगा, आज बहुत ही स्पेशल सेशन आपके लिए मैं ऑर्गेनाइज कर रहा हूँ। तो thank you so much once again guys, बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से जुड़ने के लिए तमाम लोगों का। Thank you so much.